नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका हमारे Guide Kisan यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं सोयाबीन में लगने वाले एक इंसेक्टिसाइड के बारे में, जिसका नाम है Gurdle Better, जो आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, जो एक ऐसा इंसेक्टिसाइड है जो पौधे के तने से होकर जो मेन ब्रांच होती है उसके अंदर प्रवेश कर जाता है और यह पूरे पौधे को नष्ट कर देता है। तो किसान भाई, आज की वीडियो में हम आपको इससे जो बचने के उपाय हैं वो उपलब्ध कराएँगे और किस प्रकार इसकी रोकथाम की जाती है उसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से उपलब्ध कराएँगे। तो वीडियो के अंत तक बना रहिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली जो नई वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और तो किसान भाई, जैसा कि आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि सोयाबीन की फसल में किस प्रकार जो Gurdle Better है वह प्रवेश कर गया है और ये पूरे पौधे को नष्ट कर रहा है। तो इसकी जो प्राथमिक अवस्था होती है, सोयाबीन बुआई के 15 से 20 दिन बाद कुछ किसान भाई ने इसका जो पहला स्प्रे था उसमें इसकी जो इंसेक्टिसाइड की जो पेस्टिसाइड आती है उसका स्प्रे किया होगा तो कुछ किसान भाइयों के यह प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। और कुछ किसान भाई ने इसका स्प्रे नहीं किया तो उन किसान भाई के यह समस्या उत्पन्न हो सकती है या आने वाले समय में आ सकती है। तो किसान भाई, इस बीमारी की रोकथाम के लिए आप Indian Institute of soybean Research या भारतीय अनुसंधान सोयाबीन केंद्र द्वारा जो टेक्निकल दिए गए हैं उनका उपयोग करके आप जो Gurdle Better की जो बीमारी है उस पर आप कंट्रोल पा सकते हैं। उसके लिए जो टेक्निकल अवेलेबल हैं जो कि इस प्रकार हैं। पहले नंबर पर बात करें इमामेक्टिन बेंजोइट पाँच परसेंट एच जी फॉर्म में आता है, उसके साथ लेमड़ा साइलोथ्रिन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उसके बाद बात करें दूसरे नंबर की तो प्रोपेनोफॉस प्लस साइपरमिथारिन पचास परसेंट इसी फॉर्म में आता है। इसके साथ आप लेमड़ा साइलोथ्रिन इसी फॉर्म में आता है, उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और बात की जाए तीसरे नंबर की, जिसमें टेक्निकल मिलता है क्लोरेंट्रोनिरिप्रोल्स जो अठारह दशमलव पाँच परसेंट एच सी फॉर्म में आता है, उसके साथ आप लेमड़ा साइलोथ्रिन जो इसी फॉर्म में आता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो टेक्निकल्स किसान भाई को दिए हैं उन के टेक्निकल का इस्तेमाल करके आप जो Gurdle Better का जो इंसेक्टिसाइड है उस पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
और उस पर कंट्रोल पा सकते हैं। वीडियो में दिए गए टेक्निकल्स के अलावा किसान भाई अपने खेतों में दूसरा टेक्निकल्स कोई भी इस्तेमाल कर रहे हैं और उनको इससे बेटर रिजल्ट मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि आने वाले जो वीडियो में हम अपने किसान भाई को उसके डिटेल में अपने किसान भाई को इसकी जानकारी उपलब्ध करा सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगला वीडियो में एक नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।